कि अब आपको अब आपको बताने वादा हूं कि आपने इस्टाग्राम आइडि का लिए अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बाउक्स में कैसे डाल सकते हैं बैटकर बने रहे हैं अपने साथ Aber can continue मत करणा वीडियो को बतार वादा हूं कि हम वीडियों कर सकते हैं चलिए बीडियो को स्टार्ट रखते हैं और आपको ले चलते हैं अपने मोबाइल पर आचुके हैं, अब आपको सबसे पहले करना क्या है? सबसे पहले आपको अपना इस्टाग्राम ओपेन कर लेंगे, उसके बाद आपको क्या करना है? सब से नीचे हाँ राइट साइड में आप देख रहे हैं डीपी लगी हुई है यहाँ पे आपकी डीपी लगी होगी इस पे आपको प्रेस कर देना है इसके बाद इसी के जैस्ट उपर सब से किनारे आप देखेगा तीन लाइन बना हुआ है तो यहाँ पर आपको प्रेस करना है यहाँ पर प्रेस करने के बाद सबसे उपर आपको आपसन मिल रहा है सेटिंग का तो आपको सेटिंग पर क्लिक कर देना है इसके बाद आप सबसे उपर आपसन देख रहे हैं सबसे पहला option है Follow and invite friend यहां पे आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपको तीसरा option देखने को मिल रहा है invite friend तो यहां पे आप जब प्रिस्ट कर देंगे तो आपको यहां पे option मिल जाएगा स्क्रॉल करने के बाद copy का तो यहां से आपको क्या करना है link को copy कर लेना है अब यहां से आप देख रहे हैं पहला ही वीडियो मेरा YouTube वीडियो में description में Facebook का link कैसे डाले इसको मैं यह बताया था यह वीडियो आप जाके देख सकते हैं इसको मैं edit करता हूं यहां से मैं तो इस तरह से मेरे ID का link यहां पेस्ट हो चुका है इसके बाद आपको करना क्या है बैक जाके यहां से आप उपर आपसन देख रहे हैं सेव का यहां से आप सेव कर देंगे अब आपका link उसमें सेव हो गया है अब जो भी आपका वीडियो देखेगा description में आपका link उसको मिल जाएगा तो इस तरह से आप भी अपने वीडियो में अपने Instagram का या Facebook का link copy कर सकते हैं महां डाल सकते हैं description box में बहुत ही आसानिस मैंने आपको बताया है तो मैं आसा करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा और जो मैंने आपको बताया वो भी आपको समझ में आया हो वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को like कर देना चैनल पर हमारे नहे हैं तो चैनल को subscribe करना बिलकुल भी मत भूलिएगा क्योंकि इसी तरह के वीडियो में आपके लिए लाते रहते हैं तो चलिए मिलते हैं किसी next वीडियो में तब तक के लिए जहिंद